सोशल मीडिया पर लगातार Trolling के कारण कुछ लोग Rashmi Desai को बता रहे हैं कि उन्हें अपना जीवन कैसे जीना चाहिए और यहां तक कि उनके परिवार को भी गालियां पड़ रही है, जिसके कारण Rashmi Desai को ट्रोलर्स पर पलटवार करते हुए एक वीडियो जारी करना पड़ा। अभिनेत्री ने कहा कि जब बात उससे जुड़ी हो तो वो Trolling को नज़रअंदाज कर देती हैं और वो सोचती हैं कि उसके परिवार को घसीटने की क्या ज़रूरत है। पिछले हफ्ते Rashmi Desai ने एक वीडियो शेयर किया है और कहा, सभी बेरोजगार लोगों से मैं कहना चाहती हूं कि कृपया मेरी मां और पिता को मत बीच में लाइए। मैं जानती हूं कि मैं क्या कर रही हूं, यह मेरी ज़िंदगी है। मेरे मामले में हर कोई सोशल मीडिया पर आता है और मेरे लाइफ के बारे में कुछ भी कहता है। रश्मि ने आगे कहा, हाल ही में मैंने एक ट्वीट देखा जहां कोई मेरी मां को गाली दे रहा था और उसी ने मुझे ये वीडियो डालने के लिए मजबूर किया। हर कोई मुझे बता रहा है कि मुझे क्या करना है और फिर मेरे परिवार के बारे में बकवास कर रहा है। मैंने जो पढ़ा उसके बारे में मुझे बहुत बुरा लगा। एक्ट्रेस ने कहा कि मुझे मालूम है कि मैं क्या कर रही हूँ। मैं काफ़ी समय से कड़ी मेहनत कर रही हूँ। मैं अपने फैसले खुद लेने में सक्षम हूँ। कुछ लोग जिन्होंने मेरी गलती से सीखा है वे मुझसे कहने लगते हैं कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। आपकी चिंता के लिए धन्यवाद और मैं बस ऐसे ही बढ़ती रहूँगी। Rashmi Desai के इस स्टेटमेंट पर आपका क्या कहना है, कमेंट कर हमें ज़रूर बताएं। Bollywood और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV entertainment.